गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन। आज हम लोगों ने एकतार बल कहानी का प्रश्न उत्तर करेंगे। कल हम लोगों ने इस एकतार बल कहानी समझ ली है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी इस कहानी को पढ़ लिए होंगे और समझ ज़रूर समझ में आ गए होंगे। अभी हम उस चैप्टर का जो प्रश्न उत्तर है, क्वेश्चन आंसर को करेंगे। आप लोग अपना टेक्स्ट बुक खोल लीजिए, उसमें page number ten, page number ten का जो क्वेश्चन आंसर दिया, क्वेश्चन दिया हुआ उसको देखिए, मैं उसको सॉल्व करवा रहा हूँ। पहला क्वेश्चन क उत्तर दिया, গাঁওবুঢ়া মহিকান্তৰ নাতি নাতিনী নাতি নাতিনীয়েকহঁতক লৈ কি হৈছিল? गाँवबुढ़ा महीकांत का अपने ग्रैंड चाइल्ड, नाति नातिनीয়েকহঁত मीन्स अपना ग्रैंड ग्रैंड चाइल्ड, इन लोगों को लेकर क्या हुआ था? क्या हुआ था? उत्तर महाचिंता হৈছিল। महाचिंता मीन्स टेंशन हुआ था, बहुत चिंता हो गया था। हो गया उत्तर महाचिंता হৈছিল। क्वेश्चन नंबर খ, সাধু কথা কম বুলি কোৱাত নাতি নাতিনীয়েকহঁতে কি কৰিলে? जब वो ग्रैंडफादर ने, महीकांत बरुआ ने जब बोला कि मैं तुम लोगों को कुछ स्टोरी सुनाऊंगा, साधु कथा मीन्स स्टोरी, तब इन ग्रैंड चाइल्ड लोगों ने क्या किया? क्या किया था? সিহঁতে ককাকৰ কাষত জুম বান্ধিলে। वो लोग क्या किया, अपने कका मीन्स ग्रैंडफादर, ग्रैंडफादर के पास सब आके जुट गए हैं कि कहानी सुनेंगे। समझ में आ गया? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन ग, খেতিয়কজনৰ কেইজন পুতেক আছিল? उस किसानों का कितने बच्चे थे? जो महीकांत बरुआ ने जो कहानी सुनाया था किसानों का, उस किसान का कितने बेटे थे? उत्तर है চাৰিজন। कितने? চাৰিজন, फोर, चार थे, चार। घ, नेक्स्ट क्वेश्चन घ, পুতেক কেইজনৰ মাজত মিল আছিল নে? उस किसानों का जो पुतेक, पुतेक मतलब बेटे, सन, इन लोगों का आपस में मिल था कि नहीं? आपस में रिलेशन कैसा था, मतलब था कि नहीं, रिलेशन अच्छा था कि नहीं? उत्तर है नासिल। नासिल मतलब नहीं था, ना मतलब नो, सिल मतलब था, नासिल नहीं था। क्लियर? Then next question উঙ, দেউতাকে পুতেকহঁতক ইকৰা কাঠিবোৰ কি কৰিবলৈ দিলে? देउताके मतलब वो किसान ने अपने बेटे लोगों को जो इकरा की लकड़ी का, इकरा लकड़ी का जो था, इकरा लकड़ी को क्या करने दिया था? उत्तर ভাঙিবলৈ। ভাঙিবলৈ मतलब तोड़ने के लिए, तोड़ने के लिए, ভাঙিবলৈ, ভাঙিবলৈ দিলে। কুৱেশ্যন ছ, ইকৰা মুঠাটো সিহঁতে অকলে ভাঙিব পাৰিলেনে? जो इकरा इन लोगों को मिला था, जो मुट्ठा उनको दिया गया था, वो अकेले तोड़ पाया? उत्तर নোৱাৰিলে, नहीं तोड़ पाया। उत्तर क्या है? नहीं तोड़ पाया।
নেক্সট কুৱেশ্যন দ্বিতীয় চ, মিলি জুলি থাকিলে কি হয়? जब मिलजुल कर रहेंगे तो क्या होगा? মিলি জুলি থাকিলে কি হয় मीन्स मिलजुल कर रहेंगे तो क्या होगा? উত্তৰ, কোনেও একো হানি বিঘিনি কৰিব নোৱাৰে। কোনেও একো হানি বিঘিনি কৰিব নোৱাৰে। जब हम लोग मिलजुल कर रहेंगे तो कोई भी हम लोगों का हानि बिघिनी मीन्स नुकसान, आपका हार्म नहीं कर सकते। समझ में आ गए बच्चे? ठीक है। देन नेक्स्ट पेज देखो, पेज नंबर टेन, टेन का ही उसमें दिया हुआ है। देखो दो सर्कुल दिया है, है ना? दो सर्कुल के अंदर कुछ वर्ड लिखा हुआ है। एक रेड सर्कुल है, एक ब्लैक सर्कुल दिया हुआ है। उस दोनों सर्कुल के अंदर कुछ वर्ड दिया हुआ है, राइट। <clears throat> अब करना क्या है, ऊपर लिखा हुआ है, डायरेक्शन दिया हुआ है। থালখন, ये थाली बोल रहे हैं, থালখনত থকা শব্দবোৰ পঢ়া। ये दोनों में जो दिया हुआ वर्ड को पढ़ो। थालখন मतलब इसको थाली जैसा इसलिए थाल बोल रहे हैं। শব্দবোৰৰ অৰ্থ পাঁচিটোৰ পৰা বিচাৰি বহীত লিখা। ये जो ब्लैक सर्कुल वाले में जो वर्ड दिया हुआ है उसका मीनिंग ये रेड सर्कुल वाले में मीनिंग दिया हुआ है। आपको मैचिंग करना है किसके साथ कौन सा मैचिंग होगा। सपोज जहकाली, जहकाली मीन्स हम लोग कल पढ़े थे समर, गरम सीजन में, तो जहकाली का क्या होगा, निश्चित रूप से लास्ट वाला गरम काली होगा। गरम काली, गरम मतलब समझ रहे हैं गर्मी, गरम काली। जहकाल मीन्स समर सीजन, गरम काली मीन्स भी समर सीजन। नेक्स्ट वर्ड देखो कानहार। कानहार मतलब हम कल इंग्लिश उसमें टर्म दिया था अटेंशन, मनोयोग नहीं देना, मतलब टेन, मतलब कोई ध्यान ही नहीं देना। तो उसका होगा ये बीच वाला लंबा लाइन जो दिया है रेड में, रेड बॉक्स में, कोनो কথালৈ মনোযোগ নিদিয়া, किसी बात पे ध्यान न देना। इसका कानहार मीन्स कोनो কথালৈ মনোযোগ মনোযোগ दिया, मतलब किसी चीज़ पे कोई ध्यान ना देना। नेक्स्ट पांगिले, पांगिले मीन्स सोचने लगा, मतलब डिसाइड किया। पांगिले का मीनिंग था क्या, डिसाइड। तो इसका होगा लास्ट सेकेंड जो भाबिले, क्या होगा, भाबिले होगा। इसके बाद देखो मिला प्रीति, मिला प्रीति मीन्स मिलजुल के रहना, वो क्या है फर्स्ट सेकेंड एकता। मिला प्रीति मीन्स यूनाइट रहना, एकता, एकता मतलब एकता। और एक लास्ट वाला है अर्जन, अर्जन मतलब हम अर्निंग करना, चेष्टा करी पुआ, मतलब कोशिश करने के बाद जो बात मिलते हैं वो, वो अर्जन बोलते हैं। अर्जन मतलब मैं, मैंने इसको अर्जित किया, मैंने इसको अर्न किया, चेष्टा करी पुआ। तो समझ में आ गए बच्चे?
Then last देखो तुम्हारे नेक्स्ट पेज में दिया हुआ है, पेज नंबर इलेवन में, इसमें डायरेक्शन दिया हुआ है। তলৰ শব্দকেইটা ক্ৰমত সজাই বাক্যটো পুনৰ লিখা। मीन्स नीचे एक दो तीन, तीन सेंटेंस दिया हुआ है, क ख ग देखे होंगे। उसमें ये जो सेंटेंस दिया हुआ है और नीचे बॉक्स दिया हुआ है, ब्लैंक स्पेस आपको दिया हुआ है। अब क्या करना है, इस तीनों सेंटेंस में सेंटेंस को सही डायरेक्शन में नहीं दिया गया, इसको तोड़ जोड़ तोड़ फोड़ के दिया हुआ है। मतलब उसको जो एक सेंटेंस का जो पैटर्न होता है बनाने का, वो पैटर्न में नहीं है, इसको तोड़ फोड़ के दिया हुआ है। अब आपको क्या करना है, उसको सही ढंग से लिखना है। सपोज एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, उदाहरण আছিল এখন খেতিয়ক গাঁৱত এজন। देखो ये सेंटेंस गलत दिया हुआ है, अब सही रूप में ये लिख के दिया है, क्या होना चाहिए सेंटेंस को, এখন গাঁৱত এজন খেতিয়ক আছিল। जो एग्जाम्पल में दिया हुआ उसको गलत है, और सही कैसे बना रहे हैं, एक गांव में एक किसान था, राइट। अब क का देखो एग्जाम्पल, চাৰিজন আছিল খেতিয়কজনৰ পুতেক, मतलब किसानों का चार बेटे थे। इसमें यही होना चाहिए, किसानों का चार बेटे थे। तो इसको लेकिन सेंटेंस को थोड़ा तोड़ फोड़ के दिया है, उसको इधर उधर करके दिया है। जैसे চাৰিজন আছিল খেতিয়কজনৰ পুতেক, কিন্তু होना चाहिए कैसे, খেতিয়কজনৰ খেতিয়কজনৰ চাৰিজন পুতেক আছিল। अब कैसे होगा, सबसे पहले क्या होगा, খেতিয়কজনৰ, খেতিয়কজনৰ किसानों का চাৰিজন, चार बेटे, पुतेक मीन्स बेटे, আছিল थे, খেতিয়কজনৰ চাৰিজন পুতেক আছিল। हो गया क्लियर। इसका सही स्वरूप क्या होगा, খেতিয়কজনৰ চাৰিজন পুতেক আছিল, राइट। तो नेक्स्ट ख का देखो, পুতেক নাছিল মাজত কেইজনৰ মিল। ये होना चाहिए পুতেক কেইজনৰ মাজত মিল নাছিল, मीन्स अपने बेटे लोगों के बीच आपस में मिलजुल नहीं थे। तो क्या होगा, पुतेक केइजনৰ, केइजन मतलब बेटे लोगों का, बेटे हम लोग बोलते हैं एक बेटा को प्लुरल फॉर्म के बेटे, इसी तरह पुतेक, पुतेक केइजन मतलब एक नहीं कोई जन है, कोई जन मतलब कई व्यक्ति है। पुतेक के होगा कैसे, पुतेक কেইজনৰ মাজত মিল নাছিল। क्लियर, পুতেক কেইজনৰ মাজত মিল নাছিল। होगा, लिख पाएंगे। हाँ, नेक्स्ट देखो ग, ক্ৰমে আহিল হৈ বুঢ়া খেতিয়কজন।
ये इस খেতিয়কজন ক্ৰমে বুঢ়া হৈ আহিল मतलब धीरे धीरे किसान बूढ़े हो गया। तो क्या होगा, कैसे लिखना है? किसान मतलब किसान খেতিয়কজন ক্ৰমে বুঢ়া হৈ আহিল। খেতিয়কজন किसान धीरे धीरे बूढ़ा हो गया। খেতিয়কজন क्रमे बूढ़ा হৈ আহিল। क्लियर? तो इसी तरह इस ये लिख लीजिएगा। इस चैप्टर में जो क्वेश्चन आंसर है ये है, और बाकी जो है भाषा अध्ययन, इसी पाठ में और कुछ दिया हुआ है भाषा अध्ययन, ये पोर्शन हम लोग कल डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट्स, ये जो आज मैंने क्वेश्चन आंसर आप लोगों को लिखवाया है, ये सब अपने नोटबुक में नोट करके रखिएगा। और इसी में अगर कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आए तो मुझे अब व्हाट्सएप ग्रुप से संपर्क कीजिएगा, मैं फिर आपको समझा दूंगा। धन्यवाद।